Hello everyone, welcome back once again to my channel S Bala tutorials. मैं हूं SWETA BALA और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज के इस video lecture में हम बात करने वाले हैं बेसिक्स ऑफ developmental biology के बारे में। As already I told you कि ये हमारा एक सीरीज़ ऑफ video lecture होगा जिसमें कि हम बेसिक developmental biology के जो टॉपिक्स हैं उनको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं topic number two, that is cell fate and fate map. इसके पहले हमने Cell Potency के बारे में बात की थी। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो। मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि please subscribe my channel and please press the bell icon to get the latest updates and notifications of my upcoming videos. अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ इसे लाइक करें, साथ ही साथ शेयर करें। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं Cell Fate के बारे में। फेट का लिटरल मीनिंग अगर हम कहें तो इट्स मीन्स डेस्टिनी और द फ्यूचर आइडेंटिटी। सो जब हम किसी पर्सन के फेट के बारे में बात करते हैं that means we are talking about its future. वो फ्यूचर में किस तरह के करियर को ऑप्ट करेगा या उसकी पर्सनल आइडेंटिटी क्या होगी, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करते हैं। देन इसका क्या मतलब होता है कि हम इस इंसान के फेट के बारे में बात कर रहे हैं। बट यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं Cell Fate के बारे में। तो सिमिलरली सेल्स के केस में भी यहाँ पे हम जब Cell Fate को डिस्क्राइब करते हैं that means we are describing the future identity और द डेस्टिनी ऑफ दैट सेल, या फिर उसके डॉटर सेल्स की आइडेंटिटी को अगर हम डिस्क्राइब कर रहे हैं देन इसका मतलब है कि हम उस सेल के फेट के बारे में बात कर रहे हैं। So the fate of cell describes its future identity or the identity of its daughter cell before it is actually phenotypically detectable through the differentiation or division. तो इससे पहले कि सेल डिफरेंशिएट हो, उनमें डिवीजन हो, इसके पहले ही in the early embryonic stage जब हम सेल की फ्यूचर आइडेंटिटी को डिस्कस करते हैं then it means we are discussing about the fate of the cell. Okay, so cell fate कहने का मतलब क्या है, हम इसके थ्रू क्या करना चाह रहे हैं। So by using this term we are trying to describe the range of cell type. कितने डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स में वो पर्टिकुलर सेल डिफ्रेंशिएट करेगा इन फ्यूचर, हम इस चीज़ को बताने की कोशिश करते हैं। ओके, तो Cell Fate क्या करता है, ये डिस्क्राइब करता है the type of different cells that a particular cell can give rise during the normal developmental process. किसी भी सेल का फेट जो है वो डिपेंड करता है उस सेल की पोटेंसी के ऊपर, साथ ही साथ उसके आसपास के एनवायरनमेंट के ऊपर। So if the cell have potential और द पोटेंसी बट उसे उस तरह का एनवायरनमेंट या आप कह सकते हैं इंडक्टिव सिग्नल्स प्रोवाइड नहीं किया जाए तो it may be possible that कि सेल जो है वो अपने सारे फेट्स को अटेन नहीं कर पाएगा। ओके, फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें एक totipotent cell है जिसके पास की ये एबिलिटी है कि वो किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर जितने भी सेल्स होते हैं, आइदर वो एम्ब्रियोनिक ओरिजिन के हों और द एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक लीनिएज के सेल हों, उन सभी सेल्स को प्रोड्यूस करने के लिए कैपेबल होता है। बट ये तभी होगा जब उसे सुटेबल एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाए। सिमिलरली अगर हम oligopotent cell and totipotent cell को कंपेयर करें तो हम लोग यहाँ देखेंगे कि जो totipotent cell है वो सभी तरीके के सेल्स जो है वो तीनों ही जर्मलाइन के सेल को प्रोड्यूस करने के लिए कैपेबल है। बट वहीं ओलिगोपोटेंट सेल की हम बात करें तो वो दो या तीन वैरायटी के सेल्स को ही प्रोड्यूस कर सकता है। Generally they are considered a progenitor cells. Okay, तो किसी भी सेल का जो फेट है वो डिपेंड करेगा उसकी पोटेंसी पे एंड उसके एनवायरनमेंट पे जो उसे प्रोवाइड किए गए हैं। नेक्स्ट आता है हमारा topic fate map. So what is fate map? Fate map is a diagrammatic representation of the prospective fate of each part of an embryo at an early stage of development. So जब हम किसी भी एम्ब्रियो के अर्ली स्टेज ऑफ डेवलपमेंट में उसके डिफरेंट पार्ट्स को ये मार्क करने की कोशिश करते हैं कि इन फ्यूचर वो किस तरह के सेल्स में डिफ्रेंशिएट करेगा, then it means we are trying to make a fate map. So fate map क्या है? Fate Map एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है जिसमें कि हम ये बताने की कोशिश करते हैं कि जो पर्टिकुलर सेल्स हैं इस किसी पर्टिकुलर रीजन के वो किस तरह के, के जो है वो सेल में फर्दर डिफ्रेंशिएट करेंगे। ओके, सो यहाँ आप डायग्राम में देखिएगा, यहाँ पे जो सेल्स हैं उनको अलग-अलग कलर्स में यहाँ पे दिखाया गया है। तो देखिए यहाँ पे जो ब्लू कलर है ये शो कर रहा है यहाँ पर के सेल्स जो हैं वो क्या करेंगे, एपिडर्मल एक्टोडर्म का फॉर्मेशन करेंगे। वाइल यहाँ पे जो रेडिश सेक्शन है वो जो है मेसोडर्म ओरिजिन के सेल्स को प्रोड्यूस करने का काम करेगा। वहीं ये येलो पोर्शन जो है वो क्या करेगा, वो एंडोडर्म का फॉर्मेशन करेगा। ओके, तो इस तरह से ये जो डिफरेंट आप डिस्टिंक्ट रीजन्स देख रहे हैं, अलग-अलग कलर से मार्किंग की गई है, इन सारे रीजन्स को हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमोर्डिया या रूडिमेंट्स। तो इस सपोज दिस ब्लू रीजन के लिए अगर हम बात करें तो ये क्या कहलाएगा, एक्टोडर्मल प्राइमोर्डिया या फिर rudiments of apical epidermal ectoderm. Okay, so fate map जो है इसको जनरेट करने के लिए हम लोग जनरली डाइस या मार्कर या लेबलिंग एजेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। और ये लेबलिंग एजेंट क्या करते हैं, ये लेबलिंग एजेंट्स जो होते हैं वो अर्ली एम्ब्रियो के साथ टैग होते हैं और जैसे जैसे जो डेवलपमेंटल प्रोसेस अंडरगो होता है ये डॉटर सेल के साथ भी क्या होते हैं, वो पास ऑन होते हैं, जिसकी वजह से वी कैन आइडेंटिफाई दैट कि जो पर्टिकुलर सेल था वो अब किस तरह के सेल में डेवलप कर गया है। ओके, तो वैसे स्पीसीज जो कि स्टीरियोटाइप्ड सेल डिवीजन में इन्वॉल्व होते हैं तो उनका जो Fate Map अगर हम बात करें तो क्या होगा, काफ़ी एक्यूरेट होता है। So those species that undergo the stereotype cell division, they have the accurate fate map. Stereotype cell division कहने का क्या मतलब है? दैट मीन्स यहाँ पे जो सेल है वो अपने रीजन में रह करके डिवाइड करते हैं, उनमें किसी त-, भी तरह का मिक्सिंग नहीं होता है। Okay, in most species there is a certain degree of random cell sorry random cell division and the mixing, so the fate maps are probabilistic. But most of the species ऐसे हैं जिनमें कि हम देखते हैं कि सेल्स की रैंडम मिक्सिंग होती है और जो डिवीजन होता है वो भी काफ़ी रैंडम होता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो Fate Map होता है in most of the species, not every one, but हाँ बहुत सारे में स्पीसीज जो है ऐसे हैं जिनमें कि Fate Map हम जो तैयार करते हैं वो काफ़ी प्रोबेबिलिस्टिक होता है। क्यों? Because of mixing of the cells and the random division. Okay, now अब हम बात करते हैं इसके सिग्निफिकेंस की। So what are the significance, क्यों हम Fate Map बनाते हैं या हमें क्यों Fate Map बनाना चाहिए, इसकी भी कोई वजह होनी चाहिए। तो हम बात करते हैं सबसे पहले सिग्निफिकेंस की। That essential tool in most embryological experiments. So embryological experiment में Fate Map एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल की तरह काम करता था। ओके, नेक्स्ट है help to trace the cell lineage by following the fate of parts of early embryo during the development. तो ये क्या करता है, Fate Map ही हमें डिफरेंट सेल लीनिएज के एक्चुअल ओरिजिन से जानने में मदद करता है। ओके, थर्ड है help to understand the mechanism of morphogenetic movement during the gastrulation. तो थर्ड सिग्निफिकेंस क्या है इसका कि ये हेल्प करता है for understanding the morphogenetic movement. Okay, तो किस तरह से गैस्ट्रुलेशन के टाइम मॉर्फोजेनिक मूवमेंट हो रहे हैं, किस तरह से सेल्स जो है मूव कर रहे हैं एंड मिक्स हो रहे हैं ड्यूरिंग द गैस्ट्रुलेशन, इसको जानने के लिए हमें Fate Map की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है। चलिए अब बात करते हैं how the fate maps can be generate. तो इसके लिए हम कई तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे सबसे पहला तरीका है वो है by observing the living embryo. तो सबसे पहले इन 1905, 1905 में सबसे पहले एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम है E G Conklin. Okay, okay, so scientist that is name, क्या उनका है नाम, ई जी कॉल्किन, जिन्होंने 1905 में एक सी स्क्विड या ट्यूनिकेट्स कह सकते हैं आप, ट्यूनिकेट्स के जो एम्ब्रियो थे उनके Fate Map को डिस्क्राइब किया था। उन्होंने सबसे पहले Fate Map का कंस्ट्रक्शन किया था, वो है E G Conklin. Okay, in 1905। So he is using the tunicate और the sea squirt egg. Okay, and यहाँ पे बेनिफिट उन्होंने क्या था, यहाँ पे उन्होंने किसी तरह का डाई या लेबलिंग एजेंट नहीं इस्तेमाल किया था, बल्कि जो सेल्स थे उनमें प्रेजेंट कंटेंट की वजह से जो सेल्स के कलर्स में चेंज आया था, ऑन that basis यहाँ पे उन्होंने एम्ब्रियो के Fate Map को बनाया था। जैसे सेल के अंदर वैसे सेल्स जो कि क्लियर साइटोप्लाज्म कंटेंट रखे थे उन्होंने एक्टोडर्म बनाया, वहीं डार्क ग्रे एंड योल्की जो पार्ट था उसने एंडोडर्म बना। उसके बाद लाइट ग्रे कलर जो था उससे नोटोकॉर्ड एंड न्यूरल प्लेट का फॉर्मेशन हुआ। ओके, तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि डिफरेंट अलग-अलग जो सेल कंटेंट है उनकी वजह से एम्ब्रियो के अलग-अलग सेल्स जो है वो डिफ्रेंशिएट हो रहे हैं and by observing the living embryo we can easily identify the fate map. Okay, next step by using the vital dye marking. तो हम कई तरीके के यहाँ पे डाइस का इस्तेमाल करते हैं। इन डाइस का काम क्या होता है, ये डाइस जो है सेल को केवल कलर करती हैं बट इसके जो नेचुरल प्रोसेस है उसको कहीं भी इंटरफेयर नहीं करती हैं। जनरली वाइटल डाई जिसका कि हम इस्तेमाल करते हैं Fate Map बनाने के लिए वो है नील, Nile blue sulphate, neural red, Bismarck brown and Janus green. इसके अलावा we use the carbon particle. यहाँ पे हम लोग कार्बन्स के पार्टिकल को सेल के अंदर या तो स्टिक करते हैं और इंजेक्ट करवाते हैं ताकि जो सेल है वो जैसे जैसे डिवाइड करे उसके साथ साथ ये पार्टिकल्स भी जो है उनमें आगे की ओर मूव करे और with the help of these carbon particle we can identify the fate of that cell. Next आता है रेडियो एक्टिव लेबलिंग। इस प्रोसेस के अंदर हम लोग generally C fourteen, P thirty two and H three का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा हम लोग टाइटरेटेड थाइनिडियम, थाइमिडियम का भी इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है fluorescent dyes. So by using fluorescent dye हम लोग Fate Map का फॉर्मेशन कर सकते हैं। फ्लोरोसेंट डाई यूज़ करने के लिए हम लोग सबसे पहले एक ऐसा कैरियर यूज़ करते हैं जो कि सेल में एक बार अगर उसको इंट्रोड्यूस करा दिया जाए तो वो ईजिली सेल से डिफ्यूज आउट ना हो सके। ओके, तो एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग देख सकते हैं fluorescein dextran amine F D A and rhodamine dextran amine R D A. इसके अलावा है डाई अल्काइल इंडो कार्बोसाइनिन जिसे हम लोग डिल के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा डाई अल्काइल ऑक्सोकार्बोसाइनिन यानी डायो, इन सारे फ्लोरोसेंट डाइस का हम लोग इस्तेमाल करते हैं for making the fate maps. And last one is the by genetic marking. Okay, so by using this technique also we can identify the fate maps. Okay, so that's all for today's session. Thank you for watching my video. For more information and query, please join me on Telegram, that is Life Science Tutorials. Okay, please subscribe today my channel as Bala Tutorials. Thank you once again and bye bye.